कि नमस्कार मैं रिशाद अली और आप देख रहें यूपी शर्तनी खवर फरुकावाद की दुनिया तक पैटोल पंप मैनेजर से किया नगदी लूटने का प्रयास पांच बर्स पूर भी गोली मारकर लूटी थी नगदी लिटोरो के होसले बुलन फिर किया नगदी लूटने का प्रयास दिन दहाड़े कारे को अंजाम देने से इलाके में मचा हड़कम तो दोस्तों खबर जानने जे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें इस कबर को लाइक करें शेर करें वा कमेंट करें और देखते रहें यूपी शेत्तनियों थाना शेत्त के क्याम निविया इटावा बरेली हाइवे पर इस्थित एम आर फीलिंग स्टेशन है वहाँ के मैनेजर ओमबीर सिंग दोपहर बाग लगब तीन लाख रुपे लेकर बैंक में जमा करने के लिए निकला था तबी महमत पुर गाओं के निकट पीछे से नीले रंग की अपाचे से दो बदमास आए और मैनेजर ने बताया कि बदमासों ने बाइक रोकने का कहा लेकिन वह बाइक रोकने को तैयर नहीं हुआ उसी दो रांग पीछे बैठे बदमास ने तमंचा निकाल लिया तमंचा देखकर ओम बीर ने अपनी बाइक महमत पुर गाओं की तरफ मोड दी जिसके बाद बदमास मौके से फरार हो गए मैनेजर ने पेट्रोल पम मालिक कृष्ण बीर सिंग को फोन से घटना की जानकारी दी जिसके बाद थाना अध्यक्ष फोर्स के साथ मौके पर पहुँच गए और उन्होंने जाच परताल शुरूर की जाच में दुकानों पर लगे सीसी टीवी केमरे में आरोपियों को देखने का प्रयास किया गया हमारे दर्शकों को ये भी जानना बहुत जरूरी है कि पांच बर्स पूर भी इसी पैटोर पंब के मैनेजर को गोली मार कर लाखों रुपे की लूट को अंजाम दे चुके हैं ये गटना फरवरी 2015 की है बदमाशों ने निबिया चोहराई पर बाइक सवार ने पीछे से गोली मार कर रुपे चीन लिए जिसका खुलासा पुलिस ने गटना के छे माँ पूर्ब कर दिया जिसमें नगदी के रूप में मात्र 9000 रुपे ही बरामद हुए थे शेर करें कमेंट करें और देखते रहें यूपी शेत्तानी फिर मिलते हैं कहीं आओ जब के लिए जैए